आज तक के शो दंगल में बोले बीजेपी प्रिवक्ता गौरवभाटिया बीजेपी को किसी बैसाखी की जरुरत नहीं है अपने दम पर चुनाव लड़ेंगे और सरकार बनाएंगे भारतिय राजनिती में शरत जी संबानी तिव्यक्ति हैं गौरवभाटिया ने कहा है मतभ लेकिन हाँ इसमें भी कोई दो राय नहीं है कि शरत जी भारकी राज़िती में एक बहुत ही सम्मानित नेता है और उनसे तमाम हमारे मतभेद हो सकते हैं लेकिन उनका आदर किया जाता है और मैं कहता हूँ उनके एक बयान पे आज चर्चा जरूर होनी चाहिए अभी कुछ दिन पहले अंजना जी उन्होंने कहा था कि अगर रोटी को सही समय पे ना पल्टा जाए तो वो जल जाती है काली हो जाती तो आज सवाल यह बनता है कि जब यह रोटी पल्टी जाएगी तो यह रोटी परिवार के हिस्से में आएगी या जंता की भूक मिटाएगी